तो मेरे प्यारे साथियों नमस्कार, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, आप लोग देखें मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर वीडियो आपके लिए है मैथ। जो बच्चे मैथ में डर रहे हैं ना कक्षा बारह में, अब मैं आपको क्या करूंगा ना, जो एक टॉपिक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है ना। उस क्वेश्चन को आप कर कर जाइएगा, वहां से क्वेश्चन आपके जरूर मिलने वाले हैं, ठीक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन कौन कौन से हैं आपके लिए। तो देखिए पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि अवकल समीकरण। देखिए मैं आपका बिल्कुल भी समय बर्बाद करना नहीं चाहता हूं क्योंकि आपके पास टाइम बहुत ही कम है, इसलिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ, आप लोग ये मत कहिएगा सर मोटिवेट करिए कुछ भी करिए, सिर्फ और सिर्फ अपने कंटेंट पर फोकस करिएगा और अच्छी तरीके से चीज़ों को समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है ना। और बाकी आप कुछ मत कहिएगा, ठीक है ना। मैं यहाँ पर जो प्रश्न बताऊंगा इसी टाइप के आपके सारे प्रश्न आने वाले हैं, ठीक। चलिए ध्यान दीजिए, आगे मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसमें कह क्या रहा है, कह रहा है कि अवकल समीकरण आपको दे रखा है d two y upon d x square बराबर four under root x plus d y upon d x का होल स्क्वायर की घात आपसे पूछ रहा है। इसकी घात, घात के बारे में मैंने यह बताया था कि जितनी जो इसमें अवकलन होता है ना, अवकलन जितना अधिक बार होता है उसकी जितनी अधिक घात होती है, तो जितनी अधिक बार इसका अवकलन हुआ रहता है ना, वहीं उसकी क्या हो जाती है, घात हो जाती है, ठीक। तो चलिए इसको मैं देखता हूँ, थोड़ा अच्छी तरीके से आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। दिया क्या है, ध्यान दीजिएगा, दिया है d two y upon d x square बराबर फोर अंडर रूट और क्या दे रखा है, x plus d y upon d x का होल स्क्वायर, ये दे रखा है मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे साथी। इतना बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए मुझे क्या करना है, मैं आपको थोड़ा और बताने का प्रयास करूं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए इसके पावर फोर का मतलब क्या हो गया, मैं आपको थोड़ा बताऊं तो क्या हो जाएगा, इसके की पावर क्या, यानी इसके पावर फोर, ठीक है ना। जैसे मैं आपको कह दूं कि यक्स की पावर टू बराबर तीन है, तो अगर स्क्वायर को मैं इधर ले आऊंगा तो यक्स की बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट तीन हो जाएगा। अगर x की पावर फोर बराबर पाँच है, अगर मैं इसको इधर ले जाऊंगा तो x बराबर अंडर रूट यहाँ पर फोर आ जाएगा, ठीक। तो यही चीज मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, इस फोर को मैं इधर ले आऊंगा तो इसके ऊपर घात क्या होगी, चढ़ जाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्त ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर d two y upon d x square की पावर फोर आपका हो जाएगा, बराबर क्या बचेगा यहाँ पर, ये तो करणी आपका इधर चलाया, बचा क्या x plus d y upon d x का होल स्क्वायर, ये आपका बच गया। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर इसको हम समीकरण मान लेते हैं एक, क्या मान लेते हैं इसको, समीकरण नंबर एक मान लेते हैं। अब इससे हम क्या निकालेंगे, अतः आप इसमें जब आप देखेंगे ना तो उच्च कोटि का जो अवकल समीकरण है क्या है, d two y upon d x square है, तो इसकी घात कितनी हो जाएगी, घात पूछ रहा है, घात कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। तो घात बराबर कितनी कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। अगर यही पूछता है कि इसकी कोटि क्या है, कोटि अगर पूछता मेरे प्यारे दोस्त, देखिए इसमें घात पूछा तो घात, घात आपने निकाल लिया कि इसकी घात कितनी। देखिए जो जिसका अवकलन क्या हो गया होगा, अधिक बार हुआ होगा, मतलब जिस पद का अवकलन क्या हो गया, मतलब कि अधिक बार हुआ, जैसे इसका अवकलन कितनी बार, दो बार हुआ है, इसकी घात कितनी है, चार, ठीक। अगर यहीं पर इसकी घात एक होती, ठीक, या इसकी घात तीन होती तो इसी को हम लेते, ठीक है ना। अगर इसकी घात पाँच होती तो इसको हम ले लेते। तो यहाँ पर इसका अधिक है, डी टू है, टू है यहाँ पर, तो इसकी घात कितनी है, चार है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका फोर हो जाएगा। यही पूछता कोटि क्या है, तो कोटि में देखिए जितनी अधिक बार जिसका अवकलन हुआ रहेगा ना उसकी कोट हो जाएगी। तो क्या हो जाएगा, कोट इसकी हो जाएगी तीन, दो हो जाएगी, ठीक है ना। कोट इसका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपके लिए ऐसे सॉल्व करना है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के। ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन भी अच्छी तरीके से देखते हैं। इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन कह रहा है मेरे प्यारे दोस्त, क्या कह रहा है कि यदि ए और बी हमारे पास क्या है, यदि ए और बी क्या है, दो घटनाएँ हैं, एक घटना ए है हमारे पास, एक घटना बी है, ठीक है ना। ये हमारे पास दो घटनाएँ हैं कि घट इस प्रकार है कि पी ऑफ ए बराबर कितना है, पॉइंट फोर है। अगर पी ऑफ ए की बात करें तो कितना दे रखा है, पॉइंट फोर दे रखा है। पी ऑफ बी की अगर बात करें तो पॉइंट एट दे रखा है। और अगर P of B upon A की बात करें तो कितना दे रखा है, पॉइंट सिक्स दे रखा है। तो P of A union B का मान आपको निकालना है। किसका मान निकालना है मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे साथी, किसका मान निकालना है, P of A union B आपको निकालना है, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको देख ज्ञात है, हमें क्या मालूम है, क्या क्या चीज़ मालूम है, आप सभी लोग बताएँगे और ध्यान से समझेंगे। जो बच्चे कुछ नहीं जानते ना, यहाँ पे आप जरूर देखिएगा अच्छी तरीके से, यहाँ पर प्रॉपर तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है ना। चलिए देखिए ए और बी दो घटनाएँ दिया क्या है, पहले आप क्वेश्चन में हमेशा देखा करिए कि दिया क्या हुआ है। तो पी ऑफ ए दिया हुआ है, देखिए पी ऑफ ए कितना दे रखा है, पॉइंट फोर दे रखा है, ठीक। अगर पी ऑफ बी की बात करें तो पी ऑफ बी भी आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, पॉइंट एट दे रखा है। अगर P of B upon A की बात करें तो कितना दे रखा है मेरे प्यारे दोस्त, कितना दे रखा है, P of B upon A दे रखा है, कितना दे रखा है, दे रखा है पॉइंट सिक्स। तो आप लोग एक फार्मूला जानते हैं, P of B upon A बराबर क्या होता है मेरे प्यारे साथी, क्या होता है, P of A intersection B upon P of A, जो नीचे हो जाएगा, ठीक है, जो नीचे वहां पर आ जाएगा, ठीक है ना। अगर यही ए अपान बी होता तो क्या होता, P of A intersection B upon P of क्या होता, बी होता, ठीक है ना। अब देखिए पी ऑफ ए का मान हमें क्या है, ज्ञात है, ठीक, और इसका मान हमें ज्ञात है तो हम P of A intersection B निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम निकालेंगे, क्या निकलेगा हमारा, इसका मान रखेंगे पॉइंट सिक्स बराबर P of A intersection B बटे क्या हो जाएगा, पी ऑफ ए कितना है मेरे प्यारे दोस्त, पॉइंट फोर है। इसका मल्टीप्लाई इसमें करिए तो P of A intersection B बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, यानी कि पॉइंट टू फोर आपका आ जाएगा यहाँ पर। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है यूनियन बी। अभी हमारा क्या है, इंटरसेक्शन बी आया, तो चलिए इसका एक फार्मूला क्या होता है, P of A union B बराबर क्या होता है मेरे प्यारे साथी, क्या होता है पी ऑफ ए, ठीक, प्लस पी ऑफ बी, ठीक है ना, और क्या होता है minus P of A intersection B, ठीक है ना। अब सब मान यहाँ पर आप रख दीजिए, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। पी ऑफ ए का मान कितना है, अगर पी ऑफ ए देखा जाए तो इसका मान कितना है, पॉइंट फोर है, और पी ऑफ बी को देखा जाए तो प्लस पॉइंट एट है और माइनस पॉइंट टू फोर, ठीक है ना। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे, अगर इसको आप सॉल्व करेंगे मेरे प्यारे दोस्त तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ आठ नहीं होगा, यहाँ पर अगर देखा जाए P of B upon A, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर अगर इसको देखा जाए तो पी ऑफ बी का मान कितना दे रखा है, पी ऑफ बी आपको दे रखा है पॉइंट एट, कितना दे रखा है, पॉइंट एट दे रखा है, और पॉइंट या देखिए इसको हम ऐड करेंगे तो मेरे प्यारे दोस्त क्या हो जाएगा, पॉइंट वन टू क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्त, क्या हो जाएगा। अगर इसको हम ऐड करने का तरीका आप लोग जानते ही नहीं जानते, मैं आप चलिए आपको बता देता हूँ, ध्यान दीजिएगा। जैसे पॉइंट क्या है, पॉइंट फोर और पॉइंट एट आपको दे रखा है, तो आप ऐड करिए, आठ और चार कितना हो जाएगा, ट्वेल्व का टू और एक पे दशमलव लगेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा वन, ठीक है ना, वन पॉइंट टू आपका आ जाएगा। कितना आ जाएगा, अगर इसको हम ऐड करेंगे तो वन पॉइंट टू, ठीक है ना, और माइनस पॉइंट टू फोर। चलिए अब इसको माइनस करके भी देख लेते हैं, तो ध्यान दीजिएगा अगर हमारे पास क्या दे रखा है, हमारे पास दे रखा है वन पॉइंट टू और माइनस कितने में करना है, ध्यान दीजिएगा माइनस कितना करना है, पॉइंट टू फोर। जब पॉइंट टू फोर माइनस करेंगे, पॉइंट टू फोर जब माइनस करेंगे, यहाँ पे कुछ नहीं जीरो लगा देंगे, दस में से चार माइनस करेंगे कितना आएगा मेरे प्यारे दोस्त, दस में से चार माइनस करेंगे छः आएगा, और यहाँ कितना बचा नौ, नौ में से दो माइनस करेंगे तो सात आएगा, और यहाँ पर ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मेरे प्यारे दोस्त क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान, सॉरी स्टूडेंट, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चलिए को फिर करते हैं, यहाँ वन पॉइंट टू और कितना माइनस करेंगे, point, point two four minus करेंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, और यहाँ से एक इधर खसक जाएगा, दस में चार गई छः, यहाँ पर एक बचा हुआ है और इस एक को इधर ले आएंगे तो कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से दो गया तो नौ, यहाँ पर आपका हो जाएगा पॉइंट नाइन सिक्स, क्या हो जाएगा यहाँ पर पॉइंट नाइन सिक्स आपका आंसर हो जाएगा। इसको माइनस करेंगे तो पॉइंट नाइन सिक्स आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से आप इसको निकाल लीजिएगा। तो मेरे प्यारे दोस्त अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है।
देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, इस क्वेश्चन को भी अच्छी तरीके से समझेंगे और एकदम अच्छी तरीके से इसको भी सॉल्व करेंगे। देखा देखिए दे क्या रखा है, दिया है समीकरण y बराबर ए ई की पावर x प्लस बी से संबंधित अवकल समीकरण ज्ञात करना है आपको, जहां a कामा b क्या है, अचर है। क्या है यह, अचर है। ध्यान दीजिएगा, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। हमें दिया क्या, दे क्या रखा है, ध्यान दीजिएगा, हमें दे रखा है कि y बराबर कितना दे रखा है, a e की पावर x प्लस बी आपको दे रखा है, ठीक है ना। अब हम इसका क्या करेंगे, क्या करेंगे, अवकल समीकरण निकालना है। तो अवकल समीकरण निकालने के लिए इसका अवकलन तो करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, यक्स के सापेक्ष क्या करेंगे, यक्स के सापेक्ष क्या करने पर, अवकलन करने पर, क्या करने पर, अवकलन करने पर, ठीक है ना, ये आपका हो जाएगा अवकलन करने पर। ध्यान दीजिएगा, जहां पर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्त, अगर हम इसका अवकलन करेंगे तो y क्या करेंगे, तो d y upon d x हो जाएगा, ठीक। अगर मैं इसका करूंगा तो a बाहर हो जाएगा और e की पावर x का अवकलन क्या होता है, e की पावर x ही होता है, आपको मालूम है। चूंकि हमें ज्ञात है d by d x into e की पावर x बराबर कितना होता है, e की पावर x ही होता है, ठीक। समझ में आई इतनी बात? आई होप आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। चलिए अब देखिए, अगर b का हम अवकलन करेंगे तो किसी भी कांस्टेंट का, यानी d बाई डी एक्स किसी भी कांस्टेंट का अगर हम अवकलन करते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है हमेशा, तो ये भी आप ध्यान लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए इतना आपको आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर दो, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर एक है, ठीक। अब हम क्या करेंगे, पुनः पुनः यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष क्या करने पर, अवकलन करने पर, क्या करने पर, अवकलन करने पर। जब इसका हम अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन दो बार हो जाएगा, डी टू वाई अपान मेरे प्यारे दोस्त क्या हो जाएगा, डी टू वाई अपान क्या हो जाएगा, डी एक्स स्क्वायर बराबर, अब इसको करेंगे तो ए बाहर आएगा, पुनः आपको वही मिल जाएगा, यानी कि ए बाहर आएगा, ए की पावर एक्स ही आपको मिल जाएगा। समीकरण नंबर तीन आपका हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए, अब समीकरण नंबर एक और दो से, क्या समीकरण नंबर एक एवं एवं दो से देखिए क्या निकलेगा, इसको मैं अच्छी तरीके से समझता हूँ। समीकरण एक और दो से ध्यान दीजिएगा, और देखिए दो और तीन से, यहाँ एक तीन है ना, तो दो और तीन लेंगे, तो दो और तीन से देखिएगा, दो और तीन से क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथी, ध्यान दीजिएगा। देखिए d d y upon d x है और यहाँ पर डी एक्स स्क्वायर है, ठीक है ना। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो दोनों क्या है बराबर हैं, जब ये बराबर हो जाएंगे तो डी टू वाई अपान क्या हो जाएगा, D two y upon D x square बराबर क्या हो जाएगा, D Y upon D x, और ये किसके बराबर हैं दोनों, ए ई की पावर एक्स के दोनों बराबर हैं। जब ये दोनों बराबर हो जाएंगे तो मेरे प्यारे साथी ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर मैं इसको देखूं तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैं देखूं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, D two y upon D x square minus इसको इधर ले आएंगे तो D Y upon D x बराबर क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये इधर चला आया तो क्या हो जाएगा जीरो, ये तो अलग हो जाएगा क्योंकि ये आपका दोनों क्या है बराबर है, तो इसको आप रखिए चाहे न रखिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अच्छा अभीष्ट अवकल समीकरण आपको क्या निकल जाएगा, D two y upon D x, D x square यहाँ पर होगा minus D Y upon D x आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपके लिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया आपके एग्जाम में, तो जो बच्चे जान रहे हैं ना इसको आप लोग सॉल्व भी करते रहिए, ठीक है ना। अपनी कॉपी में हमसे पहले आप सॉल्व करिए, ठीक है ना। मैं ये कहना चाहता हूँ आप हम कोई भी क्वेश्चन आप देखिए तो आप मुझसे पहले सॉल्व करने का प्रयास करिएगा, ठीक है ना। और प्रयास करेंगे तो आपसे हो भी जाएगा, ठीक। क्या दे रखा है, सदिशों two i cap plus J cap plus two K cap और three I cap plus three J cap plus four K cap के बीच का कोण आपको निकालना है। इसके बीच का कोण आपको निकालना है। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, बीच का कोण निकालेंगे। देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे, कौन से सदिश हमारे दे रखे हैं, दिया है हमें दिया, पहले आपको क्या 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 दिया है वो आप लिख लीजिएगा। क्या दे रखा है हमारा, मान लीजिए इसको हम मान लेते हैं वेक्टर ए कैप सदिश, ठीक है ना। वेक्टर ए, वेक्टर ए बराबर टू आई कैप, ठीक, plus J cap plus two K cap, ठीक। अगर मैं मान लूँ वेक्टर बी बराबर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री आई कैप, ठीक, प्लस थ्री जे कैप, ठीक, प्लस फोर के कैप, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। तो चलिए ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे साथी, अब मैं क्या निकालूंगा, सदिश ए और बी के बीच कोण। क्या सदिश आपको क्या दे रखे हैं, सदिश वेक्टर ए और क्या वेक्टर ए तथा वेक्टर बी, क्या वेक्टर ए तथा वेक्टर बी के बीच कोण, के बीच क्या निकालेंगे, बीच कोण निकालेंगे। तो कोण बराबर क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा बराबर होता है मेरे प्यारे साथी, देखिए होल, देखिए क्या हो जाएगा, vector A dot vector B, ठीक है ना, mod of vector A dot vector B अपमान क्या हो जाएगा, Mod of vector A mod of vector B, ठीक है ना। पहले हम ए और टू बी निकालेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम निकालेंगे mod of A mod of B, ठीक। तो चलिए इसको निकालते हैं, ध्यान दीजिएगा सभी लोग कैसे हम निकालेंगे। तो डायरेक्ट ही हम निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। यहाँ पर क्या रखेंगे हम, ए का मान कितना है टू आई कैप, ठीक, प्लस जे कैप, ठीक, प्लस टू के कैप, ठीक है ना, इंटू बी का मान कितना दे रखा है थ्री आई कैप, ठीक, प्लस थ्री जे कैप और प्लस फोर के कैप, ठीक है ना, इतना आपको दे रखा है। और इसको हम मॉड ऑफ में रखेंगे हमेशा। अब बटे में ध्यान दीजिएगा इसका मॉड ऑफ कितना हो जाएगा, अगर इसको हम देखें तो ए का मॉड ऑफ आप फार्मूला जानते हैं, ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का A square plus B square plus C square यहाँ पर रखेंगे। ए का मान कितना है दो, बी का मान कितना है एक, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ए का मान है दो, बी का मान है एक और सी का मान है दो, तो क्या हो जाएगा दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, ये आप कर लीजिएगा, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आई। और प्लस में क्या लिखेंगे मेरे प्यारे साथी, बी का भी लिखेंगे, तो बी में देखिए तीन और तीन और चार, ए का मान तीन, बी का मान तीन और सी का मान चार, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। आराम से बेहतरीन तरीके से समझेंगे और मैं गारंटी देता हूं कि अगर आप इस क्वेश्चन को एक बार देख लेंगे तो आपको एकदम बेहतरीन तरीके से समझ में भी आ जाएगा, ऐसा नहीं है कि आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए इसको सॉल्व करेंगे। अब देखिए क्या करेंगे हम, एक बार देखिए अगर मैं आपको थोड़ा एक चीज़ बता दूं, अब देखिए आप ये हर एक क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप इसी क्वेश्चन में अप्लाई करिए, आप इसको हर एक क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं आपसे कह दूं, चूंकि हमें मालूम है, क्या मालूम है, I cap into I cap बराबर क्या होता है, एक होता है। अगर यहीं पर आई के साथ कोई जे हो जाए, ठीक, तो क्या हो जाएगा जीरो। अगर आई के साथ क्या हो जाए, के हो जाए, तो क्या हो जाएगा जीरो। ये आप ध्यान दीजिएगा, अगर कोई विपरीत आया तो हमेशा जीरो लिखेगा, अगर कोई समान आया तो हमेशा एक का मान देगा। तो आप ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में हम दो आई का मल्टीप्लाई पहले इसमें करेंगे, तब इसमें करेंगे, तब इसमें करेंगे। तो अगर हम इसमें करेंगे, देखिए आई के पाई आया तो एक आएगा और ये आपका सिक्स बच जाएगा। लेकिन जब इसमें करेंगे टू आई का गुणा थ्री जे में करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी तरीके इसमें भी करेंगे जीरो हो जाएगा, तो हमें एक मान मिलेगा जे वाला, सिर्फ ए आई वाला, ठीक। इसी तरीके से इसमें भी जे वाला मिलेगा, आई में करेंगे तो जीरो हो जाएगा। इसी तरीके से के वाला भी मिलेगा, तो क्या मिलेगा मेरे प्यारे साथी, आपको मिलेगा टू का मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे तो सिक्स आएगा, प्लस आप करेंगे एक का मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे तो थ्री आएगा, ठीक है ना, और प्लस टू का मल्टीप्लाई फोर में करेंगे तो एट आएगा। ध्यान समझ में आया? अब देखिए मेरे प्यारे साथी, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए टू का स्क्वायर फोर, ठीक, और देखिए टू का स्क्वायर फोर प्लस एक का स्क्वायर वन प्लस फोर, समझ में आया इतनी बात। तीन का स्क्वायर नौ प्लस तीन का स्क्वायर नौ प्लस चार का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सोलह, ठीक है ना, ये आपका हो जाएगा। तो चलिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मेरे प्यारे साथी, छः और तीन नौ और आठ कितना हो जाएगा, सत्रह, कितना हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मेरे साथी आपको अच्छी तरीके से, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर, सत्रह हो जाएगा। और अगर नीचे देखा जाए मेरे प्यारे साथी, अगर नीचे देखा जाए तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर चार और एक पाँच चार नौ और क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर पाँच चार नौ और यहाँ पर नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह और सोलह कितना हो जाएगा मेरे प्यारे पास साथी, थर्टी फोर आपका आ जाएगा। तो अंडर रूट थर्टी फोर। अब जान रहे हैं आप लोग कि अंडर रूट नौ किसका मान होता है, सत्रह बटे अंडर रूट नौ किसका, तीन का होता है, और ये अंडर रूट चौंतीस आपका हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, प्यारा सा छोटा सा आंसर हो जाएगा। तो आप सभी लोग कमेंट में बताएंगे कि क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में मिल जाएंगे तो आप कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे। तो मैं हर एक टाइप आपको एक बता दूंगा, अच्छी तरीके से समझा दूंगा। इस टाइप क्वेश्चन अगर आपको आ जाते हैं तो आप जरूर जरूर एग्जाम में सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए एक क्वेश्चन मैं और, और आपको बता देता हूँ। इस क्वेश्चन में अगर आप देख लेंगे इस क्वेश्चन को ना, तो आप बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर ले जाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए मेरे प्यारे साथी, इस क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, बहुत बार, इतनी बार मैं आपको इसका मैं शब्दों में इसका बयान नहीं कर सकता, ठीक है ना। अब देखिए इसमें आपको दे रखा है क्वेश्चन, ठीक है ना, क्वेश्चन दे रखा है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसमें आप ध्यान दीजिएगा, इससे आपको कई क्वेश्चन भी सॉल्व होंगे। जरूरी नहीं है यही क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। तो देखिए सॉल्व इसको हम करते हैं, तो सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करिए, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में थोड़ा ध्यान, दस मिनट पाँच मिनट ध्यान देने के तो आप इस टाइप के क्वेश्चन या छोटे छोटे इस टाइप जो क्वेश्चन आएंगे ना उसको भी आप सॉल्व कर ले जाएंगे, ठीक। अगर क्या दे रखा है हमारे पास, y बराबर दे रखा है कॉट इनवर्स और दे रखा है हमें दे रखा है अंडर रूट, अब देखिए इसको होल में रखिए, under root one plus x square plus one बटे यक्स, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। तो हम इसमें देखिए मान क्या लेते हैं, हम मानते इस तरीके से हैं ताकि ये हमारा क्या हो जाए, छोटा हो जाए और सॉल्व करने में आसानी हो जाए। तो हम मान लेते हैं, माना क्या मान लेते हैं, माना उस समय आपको सोचना होगा कि हम ऐसी क्या चीज़ माने कि ये हमारा जो है आसानी से सॉल्व हो जाए। तो हम मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, यक्स बराबर मान लेते हैं टेन थीटा, क्या मान लेते हैं, टेन थीटा।
और अर्थात जब हम यहाँ पर थीटा का निकालेंगे, सभी लोग कमेंट में बताएंगे थीटा जब हम लिखाएंगे तो ये किधर आएगा, इधर आएगा, तो ये इन्वर्स में हो जाएगा, यानी इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, ठीक, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, ठीक है ना। इतनी बात आपको समझ में आई। अब देखिए हम क्या मानेंगे, y बराबर क्या हो जाएगा, कॉट इनवर्स, ठीक, अब क्या हो जाएगा, under root one plus x का मान कितना माने थे, टेन थीटा, तो यक्स स्क्वायर का मान क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा, क्या हो जाएगा, tan square theta plus one हो जाएगा, नीचे यक्स का मान कितना है मेरे प्यारे साथी, कितना है, टेन थीटा आपका हो जाएगा। तो इतनी बात आपको समझ में आई, समझ में आ गई होगी। अब देखिए एक चीज और इसमें करिएगा, बराबर में कर लीजिए, थोड़ा और इसको सॉल्व कर लीजिए। इसको हम सॉल्व करेंगे तो कॉट इनवर्स, ध्यान दीजिएगा कॉट इनवर्स, अब कोष्टक में क्या आएगा, वन प्लस टेन स्क्वायर। देखिए ध्यान दीजिएगा, चूंकि हमें ज्ञात है कि one plus tan square theta बराबर क्या हो जाएगा, सेक थीटा, क्या हो जाएगा, सेक थीटा आपका आता है, ठीक आता है, सेक थीटा आता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, one plus tan square theta क्या आ जाएगा, सेक थीटा कैसे आएगा, सेक स्क्वायर थीटा यहाँ पर होगा, तो स्क्वायर है अंडर रूट है तो हट जाएगा दोनों, क्या बचेगा यहाँ पर, sec square theta under root में आएगा, प्लस वन बटे टेन थीटा। तो इतनी बात आपको समझ में आई, कोई कहीं पर कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अगर दिक्कत होगी तो बताइएगा, अभी और बहुत सारे क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है ना। अब देखिए, अब देखिए क्या हो जाएगा, y बराबर हमारे पास क्या मिला, कॉट इनवर्स, ठीक, और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, देखिए ये स्क्वायर ये अंडर रूट हट जाएगा तो क्या मिलेगा, सेक थीटा मिलेगा, प्लस वन मिलेगा बटे टेन थीटा आपको मिल जाएगा। अब देखिए, अब हम मैं इसको थोड़ा और सॉल्व करता हूँ, तो अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मैं और इसको छोटा बनाऊंगा, मैं ऐसे तोड़ूंगा इसको कि मैं जिसका अवकलन अच्छी तरीके से कर सकूं या जिसका मैं अवकलन अच्छी तरीके से कर सकूं उसी के आधार पर मैं इसको तोड़ना चाहता हूं। तो ध्यान दीजिएगा इसको और मैं क्या लिख सकता हूं, कॉट इनवर्स, और इसको मैं लिख सकता हूं वन अपान कॉस थीटा। आप सभी लोग जानते हैं सेक थीटा बराबर क्या होता है, one upon cos theta. Cosec theta बराबर क्या होता है, यहाँ पर लिख लीजिए, सेक थीटा बराबर क्या होता है, वन अपान कॉस थीटा। और अगर कोसेक थीटा की बात करें तो कोसेक थीटा बराबर क्या होता है, वन अपान क्या होता है, सभी लोग बताएं कमेंट में, साइन थीटा, ठीक है ना। अगर कॉट थीटा की बात करें तो क्या होता है, सभी लोग कमेंट में बताएंगे वन अपान टेन थीटा। तो मेरे प्यारे साथी आप समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, प्लस वन बटे टेन थीटा आपका हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा और चेंज करेंगे। जब इसको हम थोड़ा और चेंज करेंगे तो कॉट इनवर्स वन, ठीक है, कॉट इनवर्स इसका मान देखिए, इसको हम एलसीएम ले लेंगे तो मेरे प्यारे साथी क्या हो जाएगा यहाँ पर, वन प्लस कॉस थीटा बटे आपका क्या हो जाएगा कॉस थीटा। अब इसको भी तोड़ लीजिए आप, sine theta upon cos theta, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिएगा टूटा, कॉस थीटा से कॉस थीटा कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, y बराबर हमें मिलेगा कॉट इनवर्स, क्या मिलेगा, कॉट इनवर्स मिलेगा one plus cos theta, one plus cos theta बटे क्या मिलेगा हमें, साइन थीटा मिलेगा। तो अब देखिए कितना सिंपल फॉर्म में आपका बदल गया, ठीक है ना। अब ये कितना सिंपल फॉर्म में बदला। अभी मैं थोड़ा और इसको तोड़ूंगा, तो मैं इसको और थोड़ा तोड़ूंगा तो y बराबर क्या करूंगा, y बराबर करूंगा कॉट इनवर्स, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर थीटा है ना, थीटा है तो इसको हम तोड़ेंगे कॉस थीटा को। देखिए एक फार्मूला होता है कॉस टू थीटा बराबर क्या होता है, one plus one plus two cos square theta, ये फार्मूला होता है कि नहीं होता है, आप सभी को मालूम होगा। अगर यहाँ पर कॉस थीटा हो जाए, कॉस थीटा हो जाए तो क्या हो जाएगा, one plus two cos square theta by two. ध्यान दीजिएगा, जब यहाँ टू थीटा है तो थीटा थीटा आ रहा है, जब यहाँ पर थीटा है तो यहाँ पर थीटा बाई टू आएगा, सिंपल सा फार्मूला, ठीक। और एक साइन टू थीटा वाला फार्मूला देखिए आप लोग मालूम है, two sine theta into cos theta, ठीक। अब देखिए कितने फार्मूले इसमें हमारे रिवाइज हो रहे हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा आप लोग। अगर हम यहाँ पर साइन थीटा बराबर निकालें तो क्या हो जाएगा, two sine theta by two into cos theta by two, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी कि जो फार्मूले हमारे बन रहे कहाँ से बन रहे हैं, इससे बन रहा है, ठीक है ना। अब हम क्या लिखेंगे, वन प्लस वन प्लस, यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, two cos square theta minus one होता है, यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, two cos square theta by two minus one होगा। इस बात को थोड़ा नोट, सॉरी मेरी गलती है, थोड़ा मैं ध्यान नहीं दिया यहाँ पर, तो यहाँ पर आप ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू, यहाँ पर क्या आया, two cos square, two cos square theta by two minus one बटे यहाँ पर इसका मान रखेंगे two, two sine theta by two into cos theta by two, ठीक है ना। एक से एक क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा क्या, y बराबर कॉट, यहाँ पर कॉट लिख दीजिए, कॉट इनवर्स, यहाँ पर क्या बचेगा, टू से टू भी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, सिर्फ cos inverse cos square theta by two बटे sine theta by two into cos theta by two. इतनी बात आप सभी को समझ में आई, आई होप अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब हम क्या करें, कॉस थीटा बाई टू से कॉस थीटा बाई कैंसिल, ठीक, एक कॉस थीटा कैंसिल, तो एक बचेगा यहाँ पर y बराबर क्या बचेगा, कॉट इनवर्स, एक बचेगा कॉस थीटा बाई टू, क्या बचेगा, कॉस थीटा बाई टू बचेगा।
ठीक, और नीचे क्या बचेगा, साइन थीटा बाई टू, ठीक है ना, साइन थीटा बाई टू। अब देखिए इसका मान क्या होता है, आप सभी को मालूम है, चूंकि sine theta upon cos theta बराबर क्या होता है, टेन थीटा होता है। अगर यही cos theta upon sine theta लिखेंगे मेरे प्यारे साथी तो क्या हो जाएगा, कॉट थीटा हो जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, y बराबर कॉट इनवर्स, क्या लिखेंगे, कॉट, कॉट लिखेंगे यहाँ पर cot theta by two. Cot से कॉट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, y बराबर बचेगा थीटा बाई टू। हमने देखिए थीटा बराबर क्या माना था, हमने ऊपर बात जाइए थीटा बराबर क्या माना था, टेन इनवर्स यक्स, तो यहाँ पे लिख देंगे y बराबर टेन इनवर्स यक्स, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या हो जाएगा वन अपान टू, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसका अवकलन कर देंगे, अवकलन करने पर यक्स सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है ना, जब इसका हम अवकलन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, d y upon d x बराबर वन अपान टू को बाहर रखेंगे, टेन इनवर्स का जो अवकलन होता है क्या होता है, one upon one plus x square, यही आपका आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथी। अब यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन मैंने कैसे किया, इसको थोड़ा तोड़ते तोड़ते, और इसमें आपको कई फार्मूले भी मैंने आपको बताया, बहुत सारे फार्मूलों को बताया, तो ये फार्मूलों को भी आप लिख लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ मेरे प्यारे साथी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।